वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एडसेंस के कोड को आप अपने ब्लॉगर के आर्टिकल में कैसे पैलेस कर सकते हैं, ताकि कोई भी अगर लंबा आर्टिकल है, कोई भी स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाता है तो बीच-बीच में आपको ऐड दिखे। कैसे आप पैलेस कर सकते हैं। ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं कि आप अपने डेस्कटॉप से, कंप्यूटर से कैसे पैलेस कर सकते हैं, लेकिन आज मैं बताऊंगा कि मोबाइल फ़ोन से मोबाइल फ़ोन से आप कैसे ऐड को पैलेस कर सकते हैं आर्टिकल के बीच में। वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है, क्योंकि ना जल्दी कोई मोबाइल से मैं देखा ही नहीं कोई बताया है कि आर्टिकल के आर्टिकल के बीच में ऐड को कैसे पेस्ट करते हैं, क्योंकि कोड जब पेस्ट करेंगे तभी ऐड शो होगा। एक्चुअली होता क्या है कि मोबाइल से करना बहुत मुश्किल होता है और कैसे करना है इसका आइडिया थोड़ा सा अलग होता है। और डेस्कटॉप में एक बार कॉपी किए, पेस्ट पेस्ट करते चले गए, लेकिन इसमें क्या होता है कि मोबाइल में हर बार कॉपी करके हर बार पेस्ट करना पड़ता है। कैसे करना है चलिए उसे हम मोबाइल की स्क्रीन पर चल करके सीखते हैं प्रैक्टिकल। तो उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर वहाँ चल करके सीखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है वो आप देख सकते हैं ये है वो आर्टिकल। इसमें हम ऐड कोड ऐड को पेस्ट करने वाले हैं, पैलेस करने वाले हैं। तो इसको हम ओपन करेंगे। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जहाँ जहाँ कोड आप पैलेस करना चाहते हैं उसे आप कंफर्म कर लें, कहाँ कहाँ पैलेस करना चाहते हैं। तो मानिए कि उस जगह पे नंबर देना होगा आपको, ताकि आप पहचान पाएँ, एच टी एम एल में जा कर के आप पहचान पाएँ कि इसी जगह पे हमें कोड पेस्ट करना है। तो यहाँ पे मैं नंबर दे देता हूँ, आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे कोड पेस्ट करना है, यहाँ पे कोड लगाना है ताकि यहाँ ऐड दिख सके, क्योंकि आर्टिकल काफ़ी लंबा लिखा हूँ मैं। अब इस कोड को हम पहचान सकते हैं, इस तरह से नंबर दे रहा हूँ मैं, और यहाँ पे आकर के एक बार एंटर करना है ताकि स्पेस बन जाए। जितना पैराग्राफ है उस पैराग्राफ के बीच में मैं कोड को पैलेस करने वाला हूँ। यहाँ से इस तरह से आप दे सकते हैं नंबर, तब ताकि आप पहचान पाएँ। यहाँ पे लगाता हूँ, यहाँ पे भी लगाता हूँ।
इतना हो गया। अब देखिए क्या करना है, इसको मैं सेव कर देता हूँ ताकि कहीं ऐसा ना हो कि थोड़ा सा इधर उधर फिंगर होने पर वो हट जाए। अब ये सेव हो चुका है। अब देखिए इसको क्या करना है, आपको जाना है अपने एडसेंस अकाउंट में, जहाँ से कोड आपको कॉपी करके लाना है। तो यहाँ पर नया टैब हम खोलते हैं और मैं पहले से लॉगिन हूँ अपने एडसेंस में। अब देखिए ये, ये हमारा एडसेंस अकाउंट है। यहाँ से थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऐड देख रहे हैं ना, ऐड, यहाँ पर क्लिक करना है एक बार। ये ऐड यहाँ पे खुल गया। अब देखिए ना, बाई साइट है, by ad unit, ad unit पर क्लिक करना है एक बार। आप अगर नया बनाना चाहते हैं तो ऐड, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस तरह से देखिए नीचे ये सारे ऐड मैं बना रखा हूँ। आपको भी ऐड यूनिट इस तरह से बना लेना है नाम दे करके। तो ऐड यूनिट बनाने के बहुत आसान है, ऐड यूनिट कैसे बनाते हैं उसमें भी जा कर के ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो में देखिए कि कैसे बनाना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके जा कर के देख सकते हैं। मैं इसमें लंबा खींचना नहीं चाहता हूँ। तो डिस्प्ले स्क्वायर ऐड ये रिकमेंडेड होता है गूगल एडसेंस की तरफ से। अब ये कोड खुल गया, यहाँ पर कोड कॉपी, यहाँ पर क्लिक करेंगे, कॉपी हो चुका है। अब दूसरे हम जाएंगे दूसरे टैब में जहाँ पर हमने खोला हुआ है। अब देखिए यहाँ पर इस तरह से नहीं पेस्ट करना है इसको, यहाँ पर एडिट पर क्लिक करेंगे, पेंसिल के आइकन पर H T M L view, H T M L view पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको ढूंढना है और यहीं पर आपको पेस्ट करना है एच टी एम एल में। देखिए वन टू थ्री यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे, दो बार टैप करेंगे इस तरह से तो ये कॉपी हो जाएगा। यहाँ पर सिलेक्ट करना है वन टू थ्री, ये देखिए सिलेक्ट, दो बार टैप करेंगे उस पर तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ये देखिए पेस्ट हो गया। अब स्क्रॉल डाउन करके फिर नीचे जाएंगे, दूसरा जहाँ हमने नंबरिंग डाला है वो कहाँ पे, उसे ढूंढेंगे। उससे पहले हम कॉपी कर लेते हैं दूसरा कोड। जितनी मोबाइल में जितनी बार आप यहाँ पर पेस्ट करेंगे वहाँ उतनी बार आपको यहाँ से कॉपी करना पड़ेगा, ध्यान में रखिए। डेस्कटॉप में ऐसा नहीं होता है, डेस्कटॉप में एक बार कॉपी कर लिए, जितनी जगह आपको पेस्ट करना है उतनी जगह पे आप पेस्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार है ना, यहाँ पर दो बार टैप करेंगे ऐसे तो सिलेक्ट हो जाएगा, पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। अब इसके बाद नेक्स्ट आते हैं, फिर, फिर से हमें कॉपी करना है कोड को, कॉपी करेंगे, फिर से यहाँ पे आना है, नीचे देखेंगे कि हमने दूसरा नंबरिंग यहाँ पर देख सकते हैं डाला है हमने। यहाँ पर दो बार टैप करेंगे, सेलेक्ट हो जाएगा, पेस्ट करेंगे। अब देखिए हर बार कॉपी करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ मैं, नेक्स्ट में दिखाता हूँ। यहाँ पर अभी कॉपी नहीं किया हूँ ना, यहाँ पर दो बार टैप करता हूँ लेकिन पेस्ट करने का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है यहाँ पे। ये देखिए दो बार पेस्ट हो गया वहाँ पे। तो यहाँ से इसलिए कॉपी करना पड़ेगा हर बार, अगर मोबाइल से आप यूज कर रहे हैं तो। डेस्कटॉप में तो एक ही बार कॉपी कर लिया, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये सारा सेलेक्ट हो गया, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। फिर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, फिर से कॉपी कर लेना है कोड को। फिर से हमें जाना है एच टी एम एल व्यू में और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर है एच टी एम एल व्यू में पहचान पाना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए आप इस तरह से नंबरिंग आप डालें ताकि आप पहचान पाएँ कि हमें कोड कहाँ पेस्ट करना है। कॉपी करेंगे, यहाँ पर आकर के फिर से हमें पेस्ट करना है। ये देखिए यहाँ पर है, जहाँ जहाँ हमने डाला है साफ दिख रहा है, पेस्ट हो गया। फिर से हमें कोड को कॉपी करना है, फिर से हमें जा कर के पेस्ट कर देना है। लंबा पोस्ट है इसलिए छः सात में आठ ऐड लगा रहा हूँ, तो जितना लंबा पोस्ट है उतना ज़्यादा ऐड आप लगा सकते हैं, हर हर पैराग्राफ के नीचे आप लगा सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है, नेक्स्ट कहाँ पे है, कहाँ पे ये रहा, यहाँ पर पेस्ट कर देना है। फिर से हमें कॉपी करना है और फिर से आके यहाँ पर देखेंगे और कहीं पे है नंबरिंग की नहीं है, एक जगह और है, पेस्ट कर देना है। फिर से यहाँ पर हमें कॉपी करना है कोड को, जितने जगह आपने सेलेक्ट किया है यहाँ पर हमें कोड को पेस्ट करना है, उतने जगह आप नंबरिंग कर दीजिए। नंबरिंग करने के बाद पेस्ट कर दीजिए। फिर से हमें कॉपी करना है इसी तरह से। अब थोड़ा सा और प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ, इसलिए मैं ये कॉपी पेस्ट आपको दिखा रहा हूँ ताकि पूरा कंप्लीट हो जाए और मैं दिखा सकूँ आपको। नहीं, इसके बाद नहीं है, कोई भी नहीं है, इसके बाद हो गया। अब यहाँ पर ना एक बार इसे हम सेव कर लेते हैं ताकि जितना भी कोड है हमने पेस्ट किया वो इधर उधर ना होने पाए। अब ये सेव हो चुका है ना। अब यहाँ पर हम कंपोज व्यू में जा कर के देखेंगे कि देखिए ये ऐड का जगह बन गया, ऊपर ये स्पेस देख रहे हैं ना। अब जितना जगह हमने एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच जहाँ पे लगाया है कहीं भी नहीं दिख रहा है।
अब यहाँ पर हम इसे व्यू में जा कर के देखेंगे कि किस तरह से कोड हमारा दिखने वाला है, किस तरह से जो हमने कोड पेस्ट किया वो किस तरह से ऐड दिखने वाला है। तो यहाँ पर हम प्रीव्यू पर क्लिक करके अब देखिए ये जगह दिखा रहा है ना, इतना जगह है, इस जगह पर कोड दिखेगा, फिर एक इमेज हमारा दिखेगा, फिर यहाँ पर कोड दिखेगा, फिर यहाँ पर कोड दिखेगा। यहाँ पे देखिए कोड जो हमने ना यहाँ पर, यहाँ पर आपको ऐड दिखेंगे, यहाँ पर ऐड दिखेंगे। हर एक पैराग्राफ के पैराग्राफ हमारा लंबा लंबा है, इसलिए हर पैराग्राफ के पीछे ये स्पेस देख रहा है ना, इस स्पेस में आपको ऐड दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पर ऐड दिखाई देगा, फिर नीचे यहाँ पर ऐड दिखाई देगा, यहाँ पर नीचे ख़त्म हो गया। इस तरह से ऐड दिखाई देगा। अब यहाँ से हम बैक होते हैं प्रीव्यू से। मैं आपको एग्जाम्पल में मैं दिखाता हूँ आपको कि किस तरह से ऐड दिखाई देता है। मैं अपना एक पेज ओपन करके मैं दिखाता हूँ। ये जैसे आप देख सकते हैं नीचे ना, ये हमारा एक लंबा पोस्ट है, इसे मैं एस ई ओ स्ट्रेटेजी यहाँ पर क्लिक करके हम इसे देखते हैं। अब देखिए कि ऐड कैसे दिखता है। ये देखिए इसमें हमने ऐड पहले से किया हुआ है, सॉरी इसको तो मैं पब्लिश ही नहीं किया हूँ अभी। नीचे दूसरा हम देखते हैं, ये वाला देखते हैं, नहीं नहीं वही है, सॉरी मैं उसको व्यू नहीं किया हूँ, मैं उसको एडिट किया हूँ। तो यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और व्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये देखिए ऐड दिख गया, ये देखिए ऊपर ऐड दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पर ऐड दिख रहा है, फिर पैराग्राफ को नीचे करेंगे, फिर यहाँ पर ऐड दिख रहा है, फिर यहाँ पर ऐड दिख रहा है। यहाँ पर देखिए जितने पैराग्राफ के बीच बीच में मैं ऐड लगाया हूँ ना, वहाँ पर ऐड दिख रहे हैं। देखिए जहाँ जहाँ हमने कोड पेस्ट किया हुआ है वहाँ पे दिख रहे हैं ऐड। नीचे कुछ कोड हमने पेस्ट नहीं किए हुए हैं, इसकी वजह से यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पर हम बैक होते हैं क्योंकि ये सही नहीं है मेरे अकाउंट के लिए, एडसेंस अकाउंट के लिए। तो ये छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी, मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा।
तो मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे एसी टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले।